हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को 2022-23 यानी इसी बार का मॉडल सेट आप लोगों का जारी हो चुका है। क्लास देख लीजिए, यहाँ पे Class 9 है, हिंदी का है। तो इस साल जो है आप लोगों का मॉडल सेट आ चुका है, जिसका आप लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी के बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाता रहे। तो देखिए क्या है हमारा, सबसे पहले जो है आप लोगों को एक पैसेज दिया गया है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए आप लोगों का झारखंड शैक्षणिक अनुदान संस्थान शिक्षण प्रशिक्षण परिषद रांची के द्वारा समय आप लोगों को डेढ़ घंटा दिया जाएगा, टोटल पूर्णांक चालीस हो जाएगा, ठीक है। सामान्य निर्देश कुछ दिया है, इसको पढ़ लीजिए आप लोग। कुल प्रश्नों की संख्या जो आपको चालीस मिलेगी, प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक मिलेगा। प्रत्येक वस्तु प्रश्न जो है चार संभावित उत्तर दिए जाएंगे, यानी चार ऑप्शन मिलेगा आप लोगों को। ओ एम आर सीट में जो आपको गोला करना है, गोले को क्या करना है, काला करके देंगे उत्तर, ठीक है। तो आप लोग कोशिश कीजिएगा ब्लैक पेन ले जाने का, ठीक है। चलिए सबसे पहले जो है आप लोग इस वाला पैसेज को ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिएगा, ठीक है। पैसेज को ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिए, यहाँ पर आप लोगों को दिया गया है, ठीक है। सबसे पहले अच्छे से आप लोग पैसेज को पढ़ लो। पैसेज पढ़ने के बाद हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर पे आ जाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन आंसर में देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि बड़े बड़े कारखा कल कारखाने में क्या उगलते हैं। तो बड़े बड़े जो कल कारखाने जो उगलते हैं वो क्या उगलते हैं, धुआं उगलते हैं। Option number C, option number C बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा कल कारखाने से लगातार क्या निकल रहे हैं, तो कल कारखाने से लगातार कचड़े निकल रहे हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर तीन, कारखानों से निकलने वाले खराब पदार्थ में कैसे रसायन होते हैं। तो कारखानों से निकलने वाले खराब पदार्थों में जहरीले रसायन होते हैं। कैसे होते हैं, जहरीले होते हैं। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब। हमारे पूर्वज वायुमंडल की शुद्धता के लिए क्या करते थे, तो हमारे जो पूर्वज थे वो वायुमंडल की शुद्धता के लिए हवन किया करते थे। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही जवाब। नेक्स्ट है हमारा आधुनिक मानव ने किसी मात्रा अधिक बढ़ा दी, किसकी मात्रा अधिक बढ़ा दी है, सही जवाब हो जाएगा इसका प्रदूषण की। किसकी मात्रा अधिक बढ़ा दी है, प्रदूषण की मात्रा अधिक बढ़ा दी है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आ जाते हैं अगला। अगले में आपको क्या किया है कि यहाँ पर आप लोगों को इसको पढ़ना है, ध्यानपूर्वक पढ़कर इसके प्रश्नों के उत्तर देना है। यहाँ पे आप इसको पढ़ लो। क्षण भर रुक कर विश्राम करो, क्यों नदी निरंतर बहती हो, जब जब मैंने देखा पाया है तुम दौड़ धूप में बहती हो, लहरों पर लहर उठाती हो, तटबंधों से टकराती हो, संघर्ष स्रोत है जीवन का, तुम हंसकर हंसकर बतलाती हो, ठीक है। उसके बाद फिर इसको पढ़ लेना आप लोग, मैं स्क्रीनशॉट आप मतलब यहाँ से स्क्रीनशॉट लेकर आप लोग पढ़ लेना, ज़्यादा पढ़ूंगा लेट होगा, ठीक है। तो डायरेक्ट आ जाता हूँ क्वेश्चन आंसर पे। कह रहा है कि क्षण क्षण भर रुक कर किसे विश्राम करने को कहा जा रहा है, नदी को, धूप को, लकीर को या तटबंध को। तो सही जवाब हो जाएगा इसका नदी को हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। कह रहा है कि नदी के किसे पुचकारा है, नदी ने किसे पुचकारा है, तो सही जवाब हो जाएगा कमजोरों को। किसको पुचकारा है, कमजोरों को, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट है नदी का जीवन कैसा है, तो नदी का जो जीवन जीवन है वो संघर्ष भरा जीवन है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला सवाल देखो क्या है, कह रहा है स्रोत का अर्थ क्या होता है, तो स्रोत का जो अर्थ होता है वो होता है माध्यम होता है। क्या होता है, माध्यम होता है।
अगला सवाल देखिए क्या प्रश्न नंबर दस देखिए, जीवन का स्रोत क्या है? तो जीवन का जो स्रोत है वो है नदी। जीवन का स्रोत क्या है? नदी है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे आपको जो है एक यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स दिया गया है, इसको आप लोग को भरना होगा। और यहाँ पे आप लोगों को ऑप्शन दिया गया, इसी ऑप्शन में से आपको चुन चुन के भरना है। जैसे यहाँ पे दिया है सेवा में, तो ये जो पत्र है ये डिपेंड करता है किसके ऊपर लिखा गया है, ठीक है। तो सेवा में दिया गया जो छात्रावास के ऊपर है, तो यहाँ पे देखिए क्या प्रधानाध्यापक, प्राचार्य, शिक्षक या अध्यापक, तो किसके लिए आप लोग लिख रहे हैं? तो यहाँ पर जो सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, प्रधानाध्यापक को लिखेंगे, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सेवा में प्रधानाध्यापक। उसके बाद यहाँ पे बारह नंबर में छात्रावास में स्थान हेतु, तो बारह में क्या हो जाएगा? प्रेषक, विषय, प्रसंग या फिर या, तो यहाँ पे क्या होता है, हम लोग विषय भरते हैं ना, क्या भरते हैं? विषय भरते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है, विषय, विषय में हो जाएगा यहाँ पे छात्रावास में स्थान हेतु। उसके बाद है सविनय डैश ये है कि, उसके बाद देखिए तेरह नंबर में सविनय क्या करते हैं, सविनय और निवेदक है ना, निवेदन, सविनय निवेदक दे दिया, निवेदन होना चाहिए, ठीक है, इसको सही कर लीजिएगा आप लोग। ये है कि उसके बाद भर लीजिएगा यहाँ पर। उसके बाद देखिए यहाँ पे चौदह में क्या है, मैं आपके विद्यालय डैश कक्षा में छात्र या छात्रा हूँ, तो चौदह में क्या आएगा, सातवीं, आठवीं, नौवीं या फिर दसवीं, ठीक है। तो आप लोग अभी कौन से क्लास में हो, नौवीं में हो, तो आप लोग यहाँ पे नौवीं भरोगे, ठीक है, आठवीं मत भर देना, ठीक है। उसके बाद आइए पंद्रहवां नंबर में, पंद्रहवां नंबर कहाँ पे, देखिए यहाँ पर है, प्रतिदिन आना जाना डैश नहीं हो पाता है, तो प्रतिदिन क्या नहीं हो पाता है, चलिए देखिए, असंभव, संभव, संभव नहीं हो पाता है, क्या नहीं हो पाता है, संभव नहीं हो पाता है, तो पंद्रह को हो जाएगा बी, संभव नहीं हो पाता है, ठीक है। इसी तरह से आप लोगों ने इसको फिल कर लिया पंद्रह नंबर तक। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे। यहाँ पे देखिए क्या है, वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, कह रहा है अभिमान शब्द में मूल शब्द मान है, इसमें कौन सा उपसर्ग लगा है, बताना है आपको। सही जवाब हो जाएगा इसका अभी, क्या हो जाएगा, अभी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। गायक का सही स्त्रीलिंग क्या होगा, तो गायक का जो सही स्त्रीलिंग है वो हो जाएगा आपका गायिका, क्या हो जाएगा, गायिका हो जाएगा। बताइए कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, गायिका। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर एटीन है, एक का बहुवचन क्या हो जाएगा, तो एक का जो बहुवचन हो जाएगा वो हो जाएगा अनेक, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। निम्नलिखित में से संख्यावाचक विशेषण कौन है, तो निम्नलिखित में से संख्यावाचक विशेषण है चार अमरूद, क्योंकि संख्या क्या है, चार है, तो ये संख्यावाचक हो जाएगा, ठीक है। आते हैं क्वेश्चन नंबर बीस में। क्वेश्चन नंबर बीस में कह रहा है आपसे सीमा अच्छी डैश है, तो सीमा क्या है अच्छी, बताइए, सीमा अच्छी कवित्री है, क्या है, कवित्री है, ठीक है, ये वाला कवित्री होगा, ठीक है। नेक्स्ट हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, घी के डैश जलाना, घी के क्या जलाना, दिए जलाना, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, मेरी इच्छा है कि मैं डॉक्टर बनूं, यह किस प्रकार का वाक्य है, तो मेरी इच्छा है कि मैं डॉक्टर बनूं कि यह मिश्र वाक्य है, कौन सा वाक्य है, मिश्र वाक्य है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में कह रहा है कि इसमें से किस वाक्य में कर्ता कारक ने चिन्ह का प्रयोग किया हुआ है, ठीक है, तो किसका हुआ है आपको बताना है। तो माँ ने भोजन बनाई थी, माँ ने भोजन बनाई थी, ऑप्शन नंबर बी। कर्ता ने कर्म को, ये तो कर्ता ने, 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 कर्ता, कर्ता का बोला तो ने जिसमें लगेगा वही हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, नीचे लिखे शब्दों को पहाड़ का पर्यायवाची कौन नहीं है, तो पहाड़ का पर्यायवाची कौन नहीं है वो बताना है, तो पठार नहीं है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। कुल का सही अर्थ भेद बताना है आपको, क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा वंश का किनारा। ठीक है, क्या हो जाएगा? वंश किनारा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर छब्बीस में, झूरी अपने बैलों को कहाँ बांधता था? तो झूरी जो था अपने बैलों को कहाँ बांधता था? चरनी पर बांधता था, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। पाठ के सवालों को याद में वर्डवाचक किसे कहा गया है? तो वर्डवाचक आपको बताना, वर्ड वर्ड यानी वर्ड होना चाहिए, वर्डवाचक किसे कहते हैं? तो सत्ताईस का जो सही जवाब हो जाएगा आपका वो हो जाएगा सालिम अली को। किसको है? सालिम अली को, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा सालिम अली को। नेक्स्ट है, कवि रसखान किसकी भक्ति में लीन रहते थे? तो कवि रसखान जो थे वो किनकी भक्ति में लीन रहते थे आपको बताना है। सही जवाब हो जाएगा आपका कृष्ण की भक्ति में, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है हमारा ट्वेंटी नाइन, महादेवी वर्मा को उनके बाबा क्या बनाना चाहते थे? तो महादेवी वर्मा को उनके जो बाबा थे विदुषी बनाना चाहते थे, option number B. Question number thirty में देखिए, रीढ़ की हड्डी किस प्रकार का पाठ है? तो जो रीढ़ की हड्डी हमारा पाठ है वो एकांकी है। क्या है? एकांकी है, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा, इस इस जल प्रलय पाठ में लेखक का जन्म किस प्रकार के इलाके में हुआ था? तो लेखक का जो जन्म हुआ था वो परती क्षेत्र में हुआ था। किसमें हुआ था? प्रति क्षेत्र में हुआ था, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, प्रेमचंद के फटे जूते किस पात्र की विवेचना की गई है? तो किस पात्र की विवेचना की गई? प्रेमचंद को। किसको? प्रेमचंद को, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नाना साहब की पुत्री इसमें कौन है? तो नाना साहब की जो पुत्री है आपको बताना, ये हो जाएगा मायना। कौन हो जाएगी? मायना हो जाएगी, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा थर्टी फोर, किसके काम पर जाने से मानसिक बौद्धिक शारीरिक विकास रुक जाता है? किसके होता है? बच्चों के। किसके? बच्चों के काम पे जाने पे। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखिए, मेरे संग की औरतें पाठ में किसका हृदय परिवर्तन होता है? तो किसका हृदय परिवर्तन होता है? चोर का। किसका? चोर का, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए थर्टी सिक्स में कह रहा है, पाठ के किस तरह आशिरकार में हिंदी में आया है कि यह किस प्रकार का पाठ है, आपको बताना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ललित निबंध। क्या हो जाएगा? ललित निबंध, ऑप्शन नंबर ए। माँ ने किस दिशा को मृत्यु की दिशा कहा है? तो माँ ने किस दिशा को कहा है? दक्षिण दिशा को। किसको कहा है? दक्षिण दिशा को, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्या है हमारा, मेघ आए, मेघ आए, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, मेघ आए बन ठन के डैश के सही शब्द से खाली जगह को भरना है। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा आपका सज धज के। क्या हो जाएगा? सज धज के, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर देख लीजिए थर्टी नाइन में, थर्टी नाइन में कह रहे हैं चंद्र ग्रहण से लोटती बेर कविता में चंद्र गहना क्या है, है ना, चंद्र गहना क्या है आपको बताना है। थर्टी नाइन हो जाएगा स्थान, ये क्या है? एक स्थान है, याद रखिएगा। उपभोक्तावादी समाज आज किसकी ओर आकर्षित हो रहा है? तो उपभोक्तावादी समाज जो है आजकल विज्ञापन की ओर आकर्षित हो रहा है, वो बस विज्ञापन देख करके सारे सामान को खरीद लेते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर यदि पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आने वाला हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाता रहे। अपने व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहाँ जाकर के आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ जाइए। टेलीग्राम ग्रुप के पर इसका पीडीएफ आप लोगों को उपलब्ध करा दिया जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.